सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं Mindtree के जून के quarterly results के बारे में। तो आपको बता देना चाहूँगा सबसे पहले एक चीज़ कि Mindtree and L N T announce the merger to create India second largest IT service players. मतलब ये टीसीएस के बाद इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट IT company बन जाएगी जब ये मर्जर अनाउंस होगा, और ये मर्जर ऑलरेडी अनाउंस हो चुका है। आने वाले शायद कुछ क्वार्टर्स में आपको ये कंपनी एक होते हुए देखने को मिलेंगी। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी जो मेरे को आपको बतानी थी। Then बात करते हैं कंपनी के quarterly results के बारे में। तो ये कंपनी का quarterly result है। सबसे पहले एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहूँगा, कंपनी का फ्री कैश फ्लो जो कि पिछले क्वार्टर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा कम हुआ है। It means company ने काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंडिचर करा है, ऑफकोर्स क्योंकि मर्जर आ रहा है तो काफ़ी सारी नई जगहों पर कंपनी को इन्वेस्टमेंट करनी पड़ रही है, तो ये इसका एक मेन रीज़न हो सकता है। साथ ही साथ कंपनी का कैश एंड इन्वेस्टमेंट भी थोड़ा कम हुआ है, तो ये एक थोड़ा सा नेगेटिव सेंटीमेंट है अगर आप बात करें QUATER 1 के रिजल्ट के बारे में। Then बात करते हैं मेनली रेवेन्यू पैटर्न के बारे में कि कंपनी ने क्या कमाया और क्या नहीं। तो इसको मैं थोड़ा सा जूम करने की कोशिश करूँगा। तो मैं आशा करता हूँ अब, अब आपको ये ठीक से दिख रहा होगा। आप जैसे कि देख पा रहे हैं ये कंपनी का जून क्वार्टर का रिजल्ट है, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट है एंड ये पिछले ईयर के जून क्वार्टर का रिजल्ट है। तो हम इन दोनों से इसे कंपेयर करेंगे, पिछले क्वार्टर के एंड पिछले ईयर के जून के क्वार्टर के रिजल्ट से। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कंपनी ने रेवेन्यू वाइजली अपने लास्ट सभी क्वार्टरों से काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। यहाँ पे बात करते हैं कंपनी के एक्सपेंसेस की, तो वो भी कंपनी का काफ़ी ज़्यादा बढ़ा है, जो कि एक नेगेटिव बात है। भले ही कंपनी ने रेवेन्यू अच्छा करा बट कंपनी ने एक्सपेंसेस भी काफ़ी बढ़ाए हैं। उसमें सबसे बड़ा जो योगदान होता है, क्योंकि आप सबको पता है IT company में सबसे ज़्यादा पैसे जो लेते हैं वो है कंपनी के एम्प्लॉयज़। तो उसमें कंपनी ने काफ़ी अच्छी यहाँ पे बढ़ोतरी दिखाई। It means company ने अपने एम्प्लॉय को बेशक बढ़ाया होगा। साथ में कंपनी के यहाँ पे सब कंडक्टर चार्जेस वो भी कंपनी के यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा बात करें कंपनी के अदर एक्सपेंसेस भी बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं और टोटल एक्सपेंसेस की वजह से कंपनी के बढ़ चुके हैं। और ये सब चीज़ काटने के बाद अगर मेनली हम बात करें कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, तो कंपनी ने जो प्रॉफिट कमाया है इस क्वार्टर में वो है लगभग छः हज़ार दो सौ पचपन करोड़ का। As compare to the March quarter यहाँ पे 10 करोड़ कम देखने को आपको मिल रहा है। बात करते हैं जून के क्वार्टर से, तो यहाँ पे कंपनी ने कमाया था लगभग चार हज़ार छः सौ बावन करोड़ रुपये। तो as compare to the previous year के जून के क्वार्टर से अगर आप कंपैरिजन करें इस ईयर के जून क्वार्टर के रिजल्ट को, तो आपको यहाँ पे रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है अगर आप ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपैरिजन करें। हाँ, अगर आप क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर कंपैरिजन करें तो थोड़ा सा आपको डाउन टर्न देखने को मिल रहा है, बट ये एकदम ना के बराबर है। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के पर्सपेक्टिव से कंपनी में ज्वाइन है तो मेरे को नहीं लगता कंपनी का यहाँ पर कुछ भी गलती देखने को मिल रही है, क्योंकि कंपनी आने वाले टाइम पे मर्जर करने वाली है, तो ये 10-15 करोड़ ऊपर नीचे चलता है। मेनली हमारा जो फोकस कंपनी ने एम्प्लॉय कॉस्ट बढ़ाया है, it means कि कंपनी ने अपने एम्प्लॉय हेड काउंट को भी बढ़ाया है। ये चीज़ें एक मेन होती हैं जो कि हमें देखना चाहिए। Then अगर हम बात करें कंपनी ने किस क्वार्टर में ज़्यादा अच्छे रिजल्ट दिखाए हैं, तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको नॉर्थ अमेरिका देखने को मिल रहा है काफ़ी अच्छी तरीके से। बट अगर आप इसके अलावा कंपैरिजन करें UK, Europe, Ireland, Middle East, सभी जगहों पे आपके कंपनी के परसेंटेज डाउन देखने को मिल रहे हैं। बाकी मैं ओवरऑल कहूँ तो कैश फ्लो कंपनी का कम हुआ, इट मीन्स कंपनी ने इन्वेस्टमेंट तो की है, ये बात श्योर है। साथ ही साथ कंपनी ने अपने रेवेन्यू को इंक्रीज किया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इट मीन्स कंपनी ने सेल्स बढ़ाए हैं, नए क्लाइंट्स को जोड़े हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है एज अ बिजनेस। तो मेरे हिसाब से आने वाले टाइम पे जब इनका मर्जर होएगा और जब एल एन टी भी साथ में मिलकर इनके काम करेगा, तो टू बी ऑनेस्ट कंपनी का जो उस समय का रिपोर्ट होगा वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा। और, और उसके लिए अगर आप पहले से इन्वेस्टेड हैं या अभी इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो this could be a great time, क्योंकि आईटी सेक्टर ऑलरेडी काफ़ी बड़े डाउनफॉल से गुजर रहा है। तो आप अगर लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से ज्वाइन होते हैं तभी आप इसमें इन्वेस्टमेंट करिए, वरना अगर आप ऑलरेडी ज्वाइन है वरना अगर आप ऑलरेडी ज्वाइन है तो आप इसमें इन्वेस्टेड रह सकते हैं। कंपनी को कोई भी ख़राब क्वार्टरली देखने को नहीं मिल रहा। अगर मार्केट ऊपर या नीचे खुलता है तो इससे कोई आपको घबराने की बात नहीं है। लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न कंपनी डेफिनेटली देगी। Although Mindtree and L N T दोनों ही काफ़ी बड़ी एंड स्टैब्लिश कंपनी है और जब ये साथ मिलके इंडिया की, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सेकंड लार्जेस्ट आईटी फर्म बनेंगे, तो मेरे को नहीं लगता आपको इसमें कोई बुराई देखने को मिल रही है। ऑल दो अगर आप इस क्वार्टर रिजल्ट को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं, डिटेल्स को पढ़ना चाहते हैं, तो मैं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप इस साइट पर चले जाएंगे एल एन टी के, वहाँ से आपको जैसे शीट रिपोर्ट डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो आप ये शीट रिपोर्ट डाउनलोड करते के साथ ही इस रिपोर्ट के पास पहुँच जाएंगे। तो आप इस तरीके से यहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं, सारी डिटेल्स को अच्छे से पढ़ सकते हैं। आई होप आपको वीडियो और वीडियो की इन्फॉर्मेशन दोनों ही पसंद आई होगी। जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए थोड़ा सा और समय इन्वेस्टमेंट को देने के लिए। तो मेरी ये आई एक्स वाली वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि शायद आने वाले टाइम पे ये एक मोनोपोली ना रहे। इसके पीछे का रीज़न क्या है मैंने वीडियो में शेयर करा है, तो आप वीडियो को ज़रूर देख सकते हैं। सो जल्दी मिलते हैं ऐसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।